नमस्कार दोस्तों, Qurious Wealth and QuriousBox में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में मैं एक ऐसे टॉपिक के ऊपर बात करने वाला हूं जो करंटली न्यूज़ में चल रहा है और बहुत से लोग एज्यूम करने में लगे हैं कि कौन से वो स्टॉक हो सकते हैं। तो जिस टॉपिक के बारे में मैं बात कर रहा हूं वो है प्राइवेटाइजेशन ऑफ बैंक। आपने भी ये खबर सुनी होगी और बहुत से लोगों ने अंदाज़ा भी लगाया होगा वो कौन से ऐसे स्टॉक्स हैं जो इस प्राइवेटाइजेशन स्कीम के अंदर आ सकते हैं जो कि नीति आयोग के द्वारा बताई गई है। तो मैं आज उन चारों स्टॉक के बारे में आपको बताऊंगा और बताऊंगा क्या ये सही लेवल है उन स्टॉक के अंदर एंट्री लेने का, और अगर सही लेवल है तो यहाँ से आपके stop loss और टारगेट क्या निकल के आते हैं। चार्ट के ऊपर मैं यही information आपको दिखाने वाला हूँ। तो जिन चार स्टॉक की हम बात करेंगे या जो चार बैंक इस स्कीम के अंदर आने वाले हैं वो हैं Maharashtra bank, central bank, bank of India and IndianOverseasBank. ये चार बैंक के चार्ट्स मैं आपको दिखाऊंगा और डिटेल में एनालिसिस करके बताऊंगा कि कौन से ऐसे लेवल्स हैं जो इसके लिए इम्पोर्टेंट हैं, जिसको क्रॉस करना इसको इम्पोर्टेंट है। दोस्तों, ऐसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था, मेरे इस वाले चैनल में कुछ टेक्निकल इश्यूज आ रहे हैं, मैं ज़्यादा लंबी वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा हूं। तो आप मेरे नए चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं जहां मैं डिटेल information या डिटेल वीडियो शेयर करता हूं। उसका जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, या फिर आपके वीडियो में यहाँ जो आई का सिंबल आता है वहाँ पर भी मैंने उस वीडियो का वहाँ पे भी मैंने अपने उस नए चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से मेरे नए चैनल को फॉलो कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं शुरू करता हूं central bank के साथ। central bank का चार्ट आपके सामने ओपन है। इस स्टॉक में आप देख सक रहे हैं कि न्यूज़ भले ही कल शाम को आई थी, लेकिन हमको पिछले दो तीन दिन से थोड़ी बहुत चहल पहल इसमें देखने को मिल गई थी। लेकिन कल के और आज के सेशन में जो आप चीज़ ऑब्जर्व करेंगे वो ये है कि स्टॉक ने इनडिसाइसिव कैंडल्स दिए हैं। इवन दो ये जो है अपर साइड में जा रहा है, लेकिन फिर भी इसने इनडिसाइसिव कैंडल का फॉर्मेशन किया है। यहाँ से एग्जैक्टली क्या डायरेक्शन होगा वो सही सही बताना थोड़ा मुश्किल हो रहा है अगर मैं डेली चार्ट के हिसाब से आपको बताऊं। एक और चीज़ अगर आप ध्यान देंगे, यहाँ पे मेरा जो आरएसआई है वो भी 70 के ऊपर आ चुका है। इसको अगर मैं वीकली चार्ट पे देख तो दोस्तों, मैंने जैसे आपको बताया मेरे इस चैनल में एक टेक्निकल इशू की वजह से मैं लॉन्ग वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा हूँ। इसी टॉपिक के ऊपर मैंने डिटेल वीडियो अपने दूसरे चैनल के ऊपर शेयर किया हुआ है, आप उस वीडियो को डिटेल में चेक कर सकते हैं। उसका जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी, भी दिया है, और साथ ही साथ आपके वीडियो के टॉप राइट कॉर्नर में जो आई का सिंबल आता है वहाँ पे भी मैंने उस वीडियो का लिंक दिया हुआ है। आप मेरे उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो और आप जो भी इंपॉर्टेंट information मैंने अपने चैनल में शेयर करता हूँ वो आपको सही समय पर मिलती रहे।